जे मसी की दोस्तों, आज की स्वरगी मन्ना का भाग हमने लिया है व्यवस्ता विवरन की पुस्तक, उसका आठमा अध्याय और उसका दूसरा वचन वचन कहता है, फिर तो उस संबून मार्ग को इसमन रखना जिस पर इन चालिस वर्षों तक तेरा परमेश्वर यहुवा तुझे इस जंगल में से इसलिए ले आया है कि वो तुझको नम्र करे, तता जाच कर ये जान ले कि तिरे मन में क्या है और तू उसकी आग्याओं का पालन करेगा या नहीं धरने माद पिता परमेश्वर पिता परमेश्वर तो महान है, महिमा और आधर की योग है दोस्तों ये वचन हमें क्या बताता है, ये वचन हमें परमेश्वर की योशनाओं के बारे में बताता है ये वचन हमें बताता है कि परमेश्वर हमसे कितना प्रेम करता है ये बचल हमें बताता है कि परमेशर चाहता है कि हम उसका चरितर पाकर हमेशा उसके साथ रहें हमेशा उसके बने रहें, उसके हो जाएं दोस्तों, परमेशर माहन है, आप आध करिए मिस्र में घुलामी की जिंदगे जीते हुए हमारे पूरवजरों ने 430 साल बिताए और 430 साल में वो बहुत ही बेरहमी से फिरॉन के द्वारा पिसे जा रहे थे लेकिन परमेश्र की करुणा परमेश्र की दयाने परमेश्र की आश्र परमेश्र ने उनको वहां से निकाला और वो रेगिस्तान में लेकर आया वो उस जंगल में लेकर आया क्यों कि परमेश्ट चाहता था कि मेरे बच्चे जो कि घ्रेना जिनके मन में घ्रेना जिनके मन में दासत्व की भावना है जिनके मन में डर की भावना है वो डर की भावना निकले और मेरे बच्चे प्यार करें मुझसे उनके मन में प्यार आए उनके मन में दीन ताए उनके मन में नम्र ताए, वो चाहता है कि हम नम्र बने, वो चाहता है कि हम दीन बने, इसलिए उसने उसने भूका रखा, इसलिए उसने मन्ना खिलाया, ताकि उस मन्ना पर विश्वास करें, वो परमेश्वर पर विश्वास करें, इस संसार पर नहीं इस संसार पर नहीं दोस्तों परमेशर हमें चुनता है और चुनकर अलग करता है अलग करता है ताकि हम उसके हो जाएं वो देखना चाहता है कि हमें संसार कितना है जब वो हमें अलग करता है तो वो चाहता है कि हम अपने अंदर से संसार निकालें दिखें बेहन भाईयों हमें संसार अपने आप निकालना है परमेशर हमें अलग करता है एशो मसी के पविद सामर्थी इनाम के द्वारा उसके लहू के द्वारा उसके शुर्दा के द्वारा permission ने हमें आत्मी ग्रूप से आसाथ किया है वल्वंत किया है संबूर किया है उसने हमारी आत्मा को जिन्दा किया है हमारे मन को नया किया है पत्थर का हिर्दे निकाल कर मास का हिर्दे डाला है उसने हमें पुरी तरीके से पूर्ण किया है सिद्ध किया है लेकिन हमें अपने आपको सिद्ध कब करना है हम कब सिद्ध होंगे जब पूरी तरह से संसार हम में से निकलेगा पूरी तरीके से संसार हम में से निकल जाएगा और हम दीनता के साथ नम्रता के साथ परमेश्वर के चर्णों में अपने आपको समर्पित करेंगे अपने हर उस पल को समर्पित करेंगे जो परमेश्वर का है अपनी हर उस इच्छा को समर्पित करेंगे जो परमेश्वर के लिए है हमें जीना परमेश्वर के लिए है हमें बढ़ना परमेश्वर के लिए है हमें परमेश्व को बताना है इसलिए वचन कहता है वो चाहता है कि चालिस साल का जो रास्ता है वोसे तुम याद रखो तुम याद रखो कि कैसे मैंने तुम्हारी अगवाई की थी तुम याद रखो कि कैसे मैंने तुम्हें नया किया है तुम याद रखो कि कैसे मैं तुम्हारे बीच बे रहा तुम याद रखो कि मैंने तुम से कैसे बातें की थी तुम याद रखो कि कैसे मैं तुम्हें प्यार करता हूँ हम धन्यवाद देते हैं कि उसने हमें इश्यु मसी के पवत समर्थी लहू से शुद्द किया है आसाद किया है पूरी तरीके से दोस्तों हर सुबा हर पल हर च्छार काम करते हुए हमें जीवन मिदाते हुए कभी भी नहीं भूलना है कि हम एशू की खड़ीदे हुए हैं हम अपने लिए इस धर्टी पर नहीं हैं हम परमेश्वर के लिए हैं इसलिए वो चाहता है कि हमारे बार बार उसे निकाल कर देखता क्यूं है? क्योंकि वो जानना चाहता है कि उस सोने में इतनी गर्माईष, इतनी आग की तपश हो जो उस आग की तपश में बहुए Oha अप्ना चेहरा देखे इसलिए परमेशर जो हमें चुनता है जो हमें नया बनाता है जो हमें आपने करीब आता है तो परमेशर चाहता है कि मेरे बच्चों में मेरा चेहरा देखे मेरे बच्चों में मेरा चरितर देखे मेरे बच्चों में मैं देखूँ इसलिए वो कहता है कि मैं तुम में रहना चाहता हूँ अलगया दोस्तों धन्यवाद देते हैं पिता परमेशर का कि पिता परमेशर की ऐसी योशना है जो हमें सिद्ध करें पिता परमेशर की ऐसी योशना है जो हमें परमेशर जो हमें पूरी तरीके से आसाथ करके अपने करीब रखें इसलिए दोस्तों हम उस योशना के तहट अपने जीवन को बिताएं उस योशना के ताहित अपने अपने सारे कर्मों को करें अपने जीवन को बिताएं हम अपने जीवन चल रहा ऐसी बिताएं रोस की जीवन चल रहा हमारी ऐसी होने चाहिए कि हम उस आशीश, उस योशना, उस सुख को प्राप्त करते जाएं जो परमेशर की ओर से है आई हम धन्यवाद देते हैं पिता परमेशर तेरे पवित्त समर्थी नाम में अद्बु शिवा है धन्यवाद परमेशर हम विश्वास करते हैं और हम धन्यवाद देते हैं कि हम यह महसूस करते हैं कि तू हमेशा हमारे साथ है तू हमेशा हमें परमे मेशर समार रहा है और हमें मेशर बरमेशर बना रहा है धन्यवाद देश्यु मसिया के नाम से मांगते सुनने वाले हर भाई बेन के लिए आशीर सुको चंगाई मांगते प्रातर आपने सुनी और कुबूल किये मैं इमैं इमैं